हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। ये UPPCS pre 2023 के लिए TEST SERIES कर रहे हैं। dhyeya ias की TEST SERIES है, तीसरा टेस्ट है, ठीक है, तीसरा टेस्ट है। इससे पहले इस टेस्ट के दो पार्ट कर चुके हैं, 40 क्वेश्चंस हम लोगों ने कर लिए थे। और जनवरी मंथ की करंट अफेयर्स की जो पीडीएफ है टेलीग्राम पे मैंने डाल दी है, इसको आप लोग ले लीजिए, ठीक है। तो बाकी क्वेश्चंस कर लेते हैं। यहाँ पे 41 देखिए, 41 में यहाँ पे सही पेयर बताना है। बालको, हिंडाल्को, नालको और एससीएल, और ये चारों कंपनियां मेटल को एक्सट्रैक्ट करती हैं। जैसे पहली कंपनी का नाम लिखा है बालको, यहाँ पे देखिए ए एल आपको कॉमन शब्द मिलेगा। यहाँ पे ए एल का मतलब है एल्यूमिनियम और बी का मतलब है Bharat, Bharat aluminium company. Aluminium को एक्सट्रैक्ट करती है बालको कंपनी, और ये रायपुर में नहीं है, ये झारखंड में है, झारखंड के कोरबा ज़िले में, ठीक है। पहला गलत है। जबकि ये जो हिंडाल्को है, हिंडाल्को के बारे में जानते होंगे, आदित्य बिरला ग्रुप की ये कंपनी है, आदित्य बिरला, इन्हीं की वोडाफोन आइडिया भी है। हिंडाल्को में ये जो हिंद लिखा है इसका मतलब है हिंदुस्तान, हिंदुस्तान एल्यूमिनियम कंपनी। इसका जो प्लांट है पिपरी में, ये बिल्कुल करेक्ट है, सोनभद्र में है। तीसरा है नालको, नालको यानी नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी भुवनेश्वर, सही है। और S C L, S C L ये आई टी कंपनी नहीं है, ठीक है, ये आई टी कंपनी नहीं है। यहाँ पे एस सी एल से है हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड, और कॉपर के लिए जानते हैं हम लोग राजस्थान बहुत फेमस है, क्योंकि राजस्थान में माइंस हैं कॉपर की, और उस माइन का नाम ही खेतरी है, और खेतरी एक जगह का भी नाम है। आपने खेतरी कॉपर बेल्ट का नाम सुना होगा, खेतरी कॉपर बेल्ट, ये बहुत बड़ा क्षेत्र है जहाँ पे रिजर्व पाए जाते हैं कॉपर के, राजस्थान में है। तो ये करेक्ट है। यहाँ पे गलत बताना था, बी ऑप्शन सही है। इनके अलावा और भी कंपनीज हैं जो मेटल को एक्सट्रैक्ट करती हैं, जैसे हम लोग टाटा स्टील पढ़ते हैं, हम लोग हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड पढ़ते हैं, इसके अलावा जे एस डब्ल्यू पढ़ते हैं। ये सारी कंपनियां एंगेज हैं मेटल को एक्सट्रैक्ट करने में। कर लेंगे। चलिए दूसरा प्रश्न देखिए, यहाँ पे पूछा है मार्बल क्या है, संगमरमर क्या है। पिछले टेस्ट अगर आप लोग देखते होंगे तो हम लोगों ने बहुत अच्छे से रॉक साइकिल के बारे में पढ़ा था। रॉक साइकिल के बारे में हम लोगों ने सारी चीज़ें देखी थी, रॉक का प्रोसेस क्या होता है, इनके क्या क्या एग्जाम्पल्स होते हैं। तो मैं उसी वीडियो की यहाँ पे क्लिप ऐड कर दे रहा हूँ, तो यहाँ पे इसका आंसर कवर हो जाएगा। उससे आप लोगों को एक साथ सारी चीज़ें मिल जाएंगी और मेरा समय भी बच जाएगा, ठीक है। वैसे संगमरमर हुआ, क्वार्ट्ज हुआ, ये सब हम लोग जानते हैं, ये मेटामॉर्फिक रॉक होती हैं, कायांतरित चट्टान होती हैं। तो यहाँ पे आंसर तो बी हो जाएगा, लेकिन उस क्लिप को देख लीजिए, सारी चीज़ें रिवाइज हो जाएंगी। जिनको नहीं देखना है वो थोड़ा सा फॉरवर्ड कर सकते हैं, एक दो मिनट की क्लिप होगी, देख लेंगे तो ठीक है, सारी चीज़ें फिर से नज़र के सामने आ जाएंगी। आपने रॉक साइकिल पढ़ा होगा, रॉक साइकिल याद आ रहा? जैसे लावा से पहले इग्नियस रॉक्स बनती हैं, है ना, फिर इग्नियस रॉक्स से सेडिमेंट्री रॉक्स बनती हैं, सेडिमेंट्री के बाद मेटामॉर्फिक बनती हैं, और मेटामॉर्फिक चट्टानों का जो नीचे भाग होता है यानी एस्थेनोस्फीयर में, वो फिर से मैग्मा बन जाता है और लावा के फॉर्म में ऊपर आता है, तो ये फिर से इग्नियस रॉक्स, ये साइकिल चलती रहती है। तो ये जो परतदार चट्टान हैं इनको सेडिमेंट्री रॉक्स भी बोला जाता है। सेडिमेंट्री रॉक्स के बारे में पूछा गया।
इनको हिंदी में बोलते हैं अवसादी, अवसादी चट्टान। साइकिल को देख लीजिए, एक आध मिनट का समय लगेगा। देखिए, ज़मीन के अंदर से उद्गार हुआ, लावा निकला, लावा के कूल होने पर, ठंडा होने पर ही इग्नियस रॉक्स बन जाती हैं, यानी आग्नेय चट्टान बन जाती हैं। इन्हीं की फिर वेदरिंग होती रहती है। वेदरिंग यानी अपक्षय अपरदन होता है जब इनका, तो ये छोटे छोटे सेडिमेंट्स में इकट्ठा होती रहती हैं। और ये जो अवसाद आ रहे हैं, सेडिमेंट्स आ रहे हैं, ये सेडिमेंट्स इग्नियस रॉक्स के भी हो सकते हैं और ये सेडिमेंट्स मेटामॉर्फिक रॉक्स के भी तो हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। यानी आपने देखा यहाँ पे ये जो सेडिमेंट्स आ रहे हैं वो इग्नियस रॉक्स के भी आ रहे हैं और मेटामॉर्फिक के भी हो सकते हैं। आपको ध्यान रखना है, इग्नियस रॉक्स यानी आग्नेय चट्टान ऐसी चट्टान है जिनमें किसी भी प्रकार का फॉसिल नहीं होता है, किसी भी प्रकार का जीवाश्म नहीं होता है, क्योंकि ये डायरेक्टली लावा से बनी है और लावा में कोई भी फॉसिल नहीं होता। तो अब आप सोच रहे होंगे कि जब इग्नियस रॉक्स में यहाँ पे फॉसिल्स नहीं है और इन्हीं के जो सेडिमेंट्स हैं उन्हीं सेडिमेंट्स से ये सेडिमेंट्री रॉक्स बन रही हैं, तो फिर इनमें फॉसिल्स कहाँ से आ जाते हैं, इनमें जीवाश्म कहाँ से आ जाते हैं? इनमें सफिशिएंट मात्रा में जीवाश्म होते हैं सेडिमेंट्री में। ये जीवाश्म आते हैं लिथिफिकेशन से। एक लेयर बन गई, यहाँ पे लाइफ की उत्पत्ति हो गई होगी, है ना, फिर ये लाइफ इसी लेयर में समा गई, फिर धीरे धीरे सेडिमेंट्स इकट्ठा होते गए, दूसरी लेयर बन गई, फिर दूसरी लेयर पर जीवन की उत्पत्ति हो गई, प्लांटेशन हो गया, वेजिटेशन आ गया। वो आप लोगों ने पढ़ा होगा इकोलॉजिकल सक्सेशन। इकोलॉजिकल सक्सेशन को आप यहाँ से जोड़िए कि एक जगह पहले डेजर्ट थी, फिर इकोलॉजिकल सक्सेशन हुआ, फिर क्या हुआ, उसी डेजर्ट पे फिर जंगल बन गया एक समय, है ना। तो एक समय के बाद इसी जंगल को तो फॉसिल बनना है, है ना। तो ये सब होने के लिए लाखों साल लग जाती हैं। ठीक है, अब कर लेंगे। ये दूसरा फिगर देखिए, सेडिमेंट्री रॉक्स के जो एग्जाम्पल हैं इनको देख लीजिए, सैंडस्टोन, लाइमस्टोन। सैंडस्टोन यानी बलुआ पत्थर और लाइमस्टोन यानी चूना पत्थर। ये चूना पत्थर और बलुआ पत्थर जो है ये क्या है, ये सेडिमेंट्री रॉक्स के एग्जाम्पल्स हैं। चलिए चाहे तो यहाँ पे सारे एग्जाम्पल्स देख लीजिए एक बार, क्योंकि आगे क्वेश्चन आएंगे, काम आएगा। मैग्मा निकाल दिया आपने एस्थेनोस्फीयर से, कूलिंग करा दिया, कूलिंग कराने के बाद आपने इग्नियस रॉक्स बना दिया। एग्जाम्पल क्या है, बेसाल्ट और ग्रेनाइट। बेसाल्ट और ग्रेनाइट ये इग्नियस रॉक्स हैं, आग्नेय चट्टान है। ठीक, इनका आपने वेदरिंग किया, एरोजन किया, अपक्षय अपरदन हुआ, तो ये सेडिमेंट्स बनने लगे, सैंड हुआ, ग्रेवल हुआ, इन्हीं की लेयर बनती रहती है। ये तो अवशेष है। जब इन्हीं का डिपोजिशन होता रहता है, कॉम्पैक्शन होता रहता है, सीमेंटेशन होता रहता है, लिथिफिकेशन होता रहता है, तब जाके ये सेडिमेंट्री रॉक्स बन जाती हैं, सैंडस्टोन और लाइमस्टोन। इन पर जब हीट का और प्रेशर का यहाँ पे इम्पैक्ट होता है तो ये फिर मेटामॉर्फिक रॉक्स में कन्वर्ट हो जाती हैं। इनके एग्जाम्पल्स हैं क्वार्ट्जाइट और मार्बल। ये दो इंपॉर्टेंट ये एग्जाम्पल्स होते हैं, मार्बल और क्वार्ट्जाइट।
अभी जो मेटामॉर्फिक रॉक्स हैं इनका कुछ हिस्सा एस्थेनोस्फीयर में होगा, नीचे की तरफ होगा, और आपको पता है कि एस्थेनोस्फीयर जो है वो सेमी लिक्विड स्टेट में है, सेमी लिक्विड स्टेट में है, यानी वो जोन ऐसा होता है जहाँ पर चट्टानें पिघलती हैं, यानी इनकी फर्दर मेल्टिंग हो गई, ये मेल्टिंग अंदर हो रही है एस्थेनोस्फीयर में, ऊपर मत करा देना। मेल्टिंग होती रहती है, मटेरियल इकट्ठा होता रहता है, जब एक्सेस हो जाता है तो फिर वो वोल्केनो के फॉर्म में ऊपर हमें दिखाई देता है। फिर यही लावा जब ठंडा हो जाता है तो फिर से इग्नियस, ये ऐसी साइकिल चलती रहती है। चलिए 43 देखिए, भारत का लौह अयस्क भंडार निम्नलिखित में से किस शैल समूह से संबंधित है? यहाँ पे पूछा है ये जो आयरन के डिपॉजिट्स हैं ये किस रॉक ग्रुप में पाए जाते हैं। देखिए आपने अभी जस्ट पिछले क्वेश्चन में रॉक साइकिल के बारे में पढ़ा, इसी क्वेश्चन को आप 43 से लिंक कीजिए, 42 को 43 से लिंक कीजिए। जैसे हम लोग भारत के बारे में पढ़ते हैं, इंडिया के बारे में पढ़ते हैं कि भारत एक डाइवर्स नेचर की कंट्री है, यहाँ पे फ्लोरल और फॉनल जो डाइवर्सिटी है बहुत है। उसी प्रकार से भारत की जो जियोलॉजी है ये भी बड़े डाइवर्स नेचर की है, क्योंकि भारत की जो चट्टानें रही हैं, रॉक सिस्टम रहा है, ये अलग-अलग जियोलॉजिक पीरियड से संबंधित है, तभी यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के रॉक सिस्टम पाए जाते हैं। धारवाड़ सिस्टम हम लोग पढ़ते हैं, और पुराने समय पे जाएंगे तो आर्कियन सिस्टम पढ़ते हैं, उसके जस्ट बाद जो आया वो धारवाड़ सिस्टम है, उसके जस्ट बाद जो चट्टानें आई हैं उनको कुडप्पा सिस्टम की चट्टानें बोलते हैं, है ना। फिर विंध्यान रेंज की चट्टानें बोलते हैं, फिर गोंडवाना सिस्टम आ जाता है कोयले के लिए जो हम पढ़ते हैं, then tertiary system, quaternary system, ये सारे रॉक सिस्टम होते हैं। जैसे पिछले क्वेश्चन में हम लोगों ने इग्नियस रॉक्स के बारे में पढ़ा, अग्नि चट्टानों के बारे में पढ़ा। ये चट्टानें कैसे बनती हैं? ये लावा से बनती हैं। और ये लावा कैसे बन रहा है? मैग्मा से बन रहा है। ज़मीन के अंदर से हॉट लिक्विड मटेरियल आया जिसे मैग्मा बोलते हैं, और ज़मीन के बाहर, स्थल के बाहर आने पर, ठंडा होने पर जो मटेरियल बन रहा है उसे लावा बोलते हैं। जब गर्म स्टेज में है तो मैग्मा बोलते हैं, और जब यही चीज़ ठंडी हो जाती है तो लावा बोल देते हैं। तो मैग्मा में या फिर लावा में कोई फॉसिल तो रहता नहीं है, जीवाश्म तो रहता नहीं है, इसलिए इग्नियस रॉक्स में कोई भी फॉसिल नहीं रहता है। ठीक है, ये चीज़ हम लोग जानते हैं। तो ये जो इग्नियस रॉक्स हैं ये किस समय की हैं? ये आर्कियन सिस्टम की रॉक्स हैं। आर्कियन सिस्टम, अगर आप रॉक सिस्टम पढ़ेंगे तो आर्कियन सिस्टम पढ़ेंगे, और आर्कियन सिस्टम की जो चट्टान का एग्जाम्पल पढ़ेंगे वो इग्नियस रॉक्स है। और वही आर्कियन के बाद आएंगे तो आपको धारवाड़ सिस्टम की रॉक्स मिलेंगी। आप आर्कियन चट्टानों की वेदरिंग करा दीजिए, इरोजन करा दीजिए, सेडिमेंटेशन करा दीजिए, तो धारवाड़ सिस्टम की चट्टानें बन जाएंगी। यानी आसान भाषा में अगर बात करें तो आर्कियन रॉक सिस्टम का जो सेडिमेंट्री रूप है वो धारवाड़ सिस्टम है। लेकिन आपको यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, अवसादी चट्टानें जो हैं इसमें फॉसिल अच्छी खासी मात्रा में पाया जाता है, ये सब हम लोग पढ़े हैं। लेकिन यहाँ पे जो धारवाड़ पढ़ रहे हो और साथ में ये भी पढ़ रहे हो कि आर्कियन का जब वेदरिंग, इरोजन और सेडिमेंटेशन हो जाता है, यानी आर्कियन का जो अवसादी रूप है वो धारवाड़ है, तो इसमें भी फॉसिल होना चाहिए, लेकिन इसमें फॉसिल नहीं होता है, धारवाड़ में फॉसिल नहीं होता है। तो ये फिर कैसे हो रहा है? तो जब यहाँ पे अवसादी चट्टानों में पाए जा रहे हैं फॉसिल, तो धारवाड़ सिस्टम में फॉसिल क्यों नहीं पाए जा रहे हैं, जबकि ये भी तो अवसादी रूप है आर्कियन का।
तो आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि धारवाड़ सिस्टम ठीक है, सेडिमेंट्री रूप तो है आर्किन का, लेकिन ये सेडिमेंट्री रूप बहुत पुराना है, मिलियंस ईयर्स एगो का है। उस समय पे फ्लोरल और फोनल स्पीसीज नहीं हुआ करती थी, उस समय पे ये लाइफ एग्जिस्ट नहीं करती थी, ना फ्लोरा था ना फोना था, तो फॉसिल कहाँ से होगा? तो जो अरबों साल पुराना अवसादी रूप है, सेडिमेंट्री रूप है, उसमें फॉसिल नहीं पाया जाता। उसके बाद की जो चट्टानें आई, उसके बाद की जो चट्टानें बनी अवसादी रूप में, उनमें फॉसिल पाया जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो धारवाड़ सिस्टम में आपको क्या ध्यान रखना है, यहाँ पे फॉसिल नहीं पाए जाते हैं, लेकिन मेटेलिक रिसोर्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, मेटेलिक मिनरल्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, जैसे आयरन हुआ, गोल्ड हुआ। धारवाड़ एक जगह का नाम है, कर्नाटक की जगह है, वो भी देखे हो ना, के जी एफ, कोलार गोल्ड फील्ड, ये कहाँ पे है? ये कर्नाटक में ही तो है। और यहाँ पे देखिए गोल्ड लिखा हुआ है, यानी गोल्ड के रिजर्व पाए जाते हैं। ये जो फील्ड है ये धारवाड़ रॉक सिस्टम से बिलोंग करती है, इसलिए यहाँ पे गोल्ड मिल रहा है, आयरन मिल रहा है। और कर्नाटक में आयरन के भी माइंस हैं, खाने हैं। ये ऑप्शन राइट है। चलिए 44 देखिए, 44 में पूछा है कॉटन के जो फाइबर्स हैं, कपास के रेशे कहाँ से प्राप्त होते हैं? ये सीड से प्राप्त होते हैं, बीज से प्राप्त होते हैं। ठीक है, कपास के बारे में बताइए, सबसे ज़्यादा कपास का प्रोडक्शन कौन सा स्टेट करता है? ठीक है, कौन सा स्टेट करता है, कमेंट करके बताइएगा। 45 में पूछा है भारत में एग्रो इकोलॉजिकल जोन्स की कुल संख्या कितनी है? हम लोग 17 भी पढ़ते हैं, 19 भी पढ़ते हैं, 20 भी पढ़ते हैं। National bureau of soil survey इनके अनुसार 20 है, 20 ध्यान रखें। ठीक, 46 देखिए, आसान सा क्वेश्चन है। बेतवा पे हम लोग दो इंपॉर्टेंट पढ़ते हैं बांध, दो इंपॉर्टेंट डैम पढ़ते हैं। एक तो है राजघाट, राजघाट, दूसरा है माता टीला, माता टीला। तो बेतवा को मिला दीजिए माता टीला से। महानदी उड़ीसा, भुवनेश्वर, कौन सा है? हीराकुंड हो जाएगा। चंबल गांधी सागर हो जाएगा और ताप्ती ये काकरापारा हो जाएगा। ठीक है, आसान सा क्वेश्चन है। तो यहाँ पे two one four three correct है। चलिए अभी मैचिंग वगैरह कर लेना। 47 में पूछा है कावेरी नदी का उद्गम क्या है? ये भी ईजी है, ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ, ये है कहाँ पे? कर्नाटक में है ये पहाड़ियाँ। यहाँ पे जो ट्रिब्यूटरीज हैं, सहायक नदियाँ हैं कावेरी की, इनको रिवाइज कीजिए जल्दी से। सिमसा, हिमवती, कपिला, अमरावती, भावनी और तीर्था, इनके बारे में तो अक्सर पूछा जाता है। पिछले क्वेश्चंस में हम लोगों ने इसको किया भी था। ठीक है, तो इन दोनों को याद रखें, भावनी और तीर्था को। आगे चलें, 48 में पूछा है पंचायती राज व्यवस्था अपनाई गई थी, पीआरएस, पंचायती राज सिस्टम। चलिए यहाँ पर फटाफट रिवाइज कीजिए। 73 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 73 और 74 कब हुए थे? 1992 में हुए थे। लागू कब से हुए थे? उन्नीस सौ तिरानवे से हुए थे, एक साल बाद। अधिनियम का ईयर भी पूछा जाता है और लागू वर्ष भी पूछा जाता है, दोनों याद रखना है। 73 जो संविधान संशोधन हुआ, ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। चौहत्तरवां जो संविधान संशोधन हुआ, बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई।
ग्यारहवीं अनुसूची में ग्राम स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर और जिला स्तर पर सरकारें हैं और बारहवीं अनुसूची में नगर की सरकार है, नगर पालिका है, नगर परिषद है, नगर निगम है। सेंट्रल लेवल पर गवर्नमेंट है, ठीक है, स्टेट लेवल पर गवर्नमेंट है, लेकिन अब ग्राम स्तर पर भी है, जिले स्तर पर भी है। और ये जो लोकल लेवल पर, जैसे ग्राम स्तर पर, ब्लॉक लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो सरकारें बनी हैं, ये किसकी देन है? ये इसी की देन है, तिहत्तर और चौहत्तर की देन है, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूची की देन है। और अल्टीमेटली हो क्या रहा? पावर का शिफ्टिंग हो रही है, पावर की शिफ्टिंग हो रही है सेंट्रल लेवल से स्टेट लेवल, स्टेट लेवल से डिस्ट्रिक्ट लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल से ग्राम लेवल, विलेज लेवल। केंद्र के लिए अलग सब्जेक्ट बने हैं, ये अपना काम कर लें। स्टेट के लिए अलग सब्जेक्ट बने हैं, ये अपना काम कर लें। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अलग सब्जेक्ट बने हैं, ये भी अपना काम कर लें। और ग्राम स्तर पे अलग सब्जेक्ट बने हैं, ये अपना काम कर लें। सबके लिए काम डिसाइड कर दिए गए हैं और सबके लिए पावर डिसाइड कर दी गई है। और ये क्या चीज़ है? ये डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर है, शक्तियों का विकेंद्रीकरण है। अब शक्तियों का केंद्रीकरण नहीं है, एक ही जगह पे शक्तियाँ नहीं हैं, ठीक है, एक ही केंद्र में शक्तियाँ नहीं हैं, शक्तियों का बंटवारा हो गया है। तो यहाँ पे ये जो बी ऑप्शन लिखा है, बी ऑप्शन में क्या है? लोकतंत्र की शक्तियों के विकेंद्रीकरण के लिए। बी ऑप्शन सही हो जाएगा ना, बी ऑप्शन सही है। चलिए 49 देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक सामुदायिक विकास का पहला स्थापित कार्यक्रम था? ये जो आपने पढ़ा है कम्युनिटी डेवलपमेंट यानी सीडीपी, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसको लॉन्च कब किया गया था? 1952 में, कई बार पूछा PCS. और इस प्रोग्राम के तहत जो पहला काम हुआ वो हुआ नेशनल एक्सटेंशन सर्विस, राष्ट्रीय प्रसार सेवा। ये सही है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन अलग तरीके से पूछा है। नेक्स्ट कीजिए 50 देखिए, 50 को भी कई बार हम लोगों ने किया है। भारतीय संविधान का भाग जो 16 है, अनुच्छेद 330 से 342 तक, ये किससे संबंधित है? देखिए ये जो पहला ऑप्शन लिखा है एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स, प्रशासनिक अधिकरण, इसमें तो यार कई बार हम लोगों ने पढ़ा है, एक ही पार्ट है और इसमें दो ही आर्टिकल है, 323 ए और 323 बी। अगर ये भी बात आपको याद थी इसमें बस दो ही आर्टिकल हैं, तो आप जो क्वेश्चन में यहाँ पे जो रेंज लिखी है 330 से 342, आप पहले को तो नहीं लगाएंगे। और इस रेंज में आपको तीन आर्टिकल जरूर याद आ रहे होंगे, 338, 338 ए और 338 बी। 338 में क्या है? नेशनल कमीशन है, किसके लिए? शेड्यूल कास्ट के लिए। 338 ए में नेशनल कमीशन है शेड्यूल ट्राइब के लिए, और 338 बी में नेशनल कमीशन है ओबीसी के लिए, ठीक है। नेशनल कमीशन फॉर ओबीसी के लिए दो आर्टिकल डील करते हैं, 338 बी और 340। लेकिन यहाँ पे ऑप्शंस में कमीशन से संबंधित तो कोई भी बात नहीं है, बाकी जो आर्टिकल्स हैं उनको भी तो देखना पड़ेगा ना। 330 में क्या है और 331 में क्या है, ये सब बहुत बेसिक आर्टिकल्स हैं, ये तो याद होना चाहिए।
330 में रिजर्वेशन है लोकसभा में, रिजर्वेशन है लोकसभा में, किसके लिए? एससी और एसटी के लिए। क्लियर है। और 331 में क्या होता है? एंग्लो इंडियन पढ़ते हो ना, एंग्लो इंडियन का जो रिप्रेजेंटेशन है, दो मेंबर नॉमिनेट होते थे प्रेसिडेंट के द्वारा, तो यहाँ पे एंग्लो इंडियन हो जाएगा, एंग्लो इंडियन। लेकिन ध्यान रखना है 331 से जो एंग्लो इंडियन को रिजर्वेशन दिया जाता था अभी तक, इसको ख़त्म कर दिया गया, अब ख़त्म कर दिया गया है। एक सौ चारवां संविधान संशोधन है जिसके तहत एंग्लो इंडियन का रिजर्वेशन समाप्त कर दिया, तो ये चीज़ ध्यान रखें। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही है, ठीक है, डी ऑप्शन सही है। इनको कॉन्स्टिट्यूशन में देखेंगे, देख लीजिए, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। देखिए यहाँ पे फटाफट देखिए, पार्ट सिक्सटीन की बात की है, 330 देखा आपने, रिजर्वेशन देखा, कहाँ पे देखा? लोकसभा में देखा, किसके लिए देखा? शेड्यूल कास्ट के लिए और शेड्यूल ट्राइब के लिए, यही पढ़ा था। 331 में एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लिए लोकसभा में रिजर्वेशन रिप्रेजेंटेशन, ये दोनों हो गए सेंट्रल लेवल पर, यानी लोकसभा स्तर पर हो गए। अब 332 देखिए, 332 में वही चीज़ है जो 330 में है, लेकिन अब लोकसभा में नहीं है, अब विधानसभा में है। 332 में विधानसभा में है, और 333 में जो आपने 331 में पढ़ा था वही 333 में विधानसभा हो जाएगी, ठीक है, representation of Anglo Indian community. इसके अलावा आपने 338 देखा, 338 देखिए फटाफट, 338 में नेशनल कमीशन है एससी के लिए, 338 ए में क्या है? नेशनल कमीशन है एसटी के लिए, 338 बी में नेशनल कमीशन है ओबीसी के लिए, और 340 भी डील करता है इसी से, appointment of a commission to investigate the conditions of backward classes. ठीक, चलिए चलिए 51 देखिए, 51 में पूछा गया है निम्न में से कौन सी एक कमेटी समिति भारत में पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित नहीं है। इस क्वेश्चन को भी हम लोग कई बार कर चुके हैं, पिछले वीडियो में जो हम लोगों ने किया, पहले टेस्ट में हम लोग इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं, तो मैं उसी की क्लिप यहाँ पे लगा दे रहा हूँ। क्लिप लगाने का पर्पज़ बस यही है कि समय मेरा बच रहा है और सारी चीज़ें आपको एक साथ प्रोवाइड हो जा रही हैं, तो उस क्लिप को देख लेना। यहाँ पे करेक्ट आंसर दिनेश गोस्वामी समिति हो जाएगा, इसका कोई लेना देना नहीं है पंचायती राज सिस्टम से। दिनेश गोस्वामी बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी थी इलेक्टोरल रिफॉर्म से, ठीक है, निर्वाचन में जो रिफॉर्म करने थे इसके लिए बनाई गई थी। देखिए पंचायती राज व्यवस्था को या फिर सेल्फ गवर्नमेंट रूल को इम्प्लीमेंट करने के लिए गवर्नमेंट ने चार कमेटियों का गठन किया। इसकी स्टडी करने के लिए कैसे इम्प्लीमेंट करें रूरल लेवल पर, इसको समझने के लिए चार कमेटियों का गठन किया गया था। ये चार कमेटियां हम लोग को बहुत ज़रूरी होता है पढ़ना, क्योंकि ये एक तरह से क्या है, ये पंचायती राज व्यवस्था जो है ये डिसेंट्रलाइजेशन है, इसको विकेंद्रीकरण की व्यवस्था भी बोलते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ जो शासन व्यवस्था है वो ग्रास रूट लेवल से लेके कहाँ तक है, टॉप तक है। इसी को बोलते हैं शक्तियों का विकेंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर। ये कमेटियाँ कौन कौन सी थी आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं। पहली कमेटी थी Balwant Rai Mehta committee, B R Mehta committee. दूसरी थी अशोक मेहता कमेटी। ये सभी पंचायती राज से संबंधित हैं, ठीक है, अशोक मेहता कमेटी। तीसरी कमेटी बनी जी वी के Rao committee, G V K Rao committee. और लास्ट कमेटी जो थी एल एम सिंघवी, जिस पर क्वेश्चन पूछा गया है।
बलवंत राय कमेटी का गठन हुआ था 1957। ये ईयर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है, सीक्वेंस पूछ लेता है, इनकी क्रोनोलॉजी पूछ लेता है। अशोक मेहता का गठन हुआ था 1977 में। इसके बाद जी वी के राव कमेटी का गठन हुआ 1985 में और एक साल बाद एल एम सिंघवी 1986 में इसका गठन हुआ और सभी की अलग-अलग सिफारिशें थीं। बलवंत राय मेहता कमेटी ने सिफारिश की थी कि जो हमारा पंचायती राज सिस्टम है, पंचायती राज सिस्टम है, पी आर एस सिस्टम है, ये थ्री टीयर होना चाहिए। थ्री टीयर समझ रहे हैं, तीन स्तर का होना चाहिए, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला पंचायत, जो आप अभी देखते हैं प्रेजेंट में। यानी पंचायतों के पास भी पावर होना चाहिए, लोकल्स का भी डेमोक्रेटिक प्रोसेस में पार्टिसिपेशन होना चाहिए। बी आर मेहता कमेटी ने थ्री टीयर सिस्टम की सिफारिश की थी, जबकि अशोक मेहता ये जो कमेटी आई 1977 में, इन्होंने कहा कि ये थ्री टीयर सिस्टम नहीं होना चाहिए, ठीक है। इन्होंने कहा थ्री टीयर सिस्टम नहीं होना चाहिए, ये कहते हैं टू टीयर सिस्टम होना चाहिए। इन्होंने विलेज और ब्लॉक लेवल पे जो पंचायत थी इसको कंबाइन कर दिया और इसका नाम बोला मंडल समिति, मंडल समिति, और दूसरा स्तर जिला स्तर पर हो गया। तो ये टू टीयर सिस्टम इन्होंने रिकमेंड किया। और जब जी वी के राव समिति का गठन किया गया 1985 में, तो इन्होंने स्टडी किया, इन्होंने देखा कि जो डेवलपमेंट है ग्रास रूट लेवल पर, वो डेवलपमेंट तो हो ही नहीं रहा है। तो इन्होंने भी वही दो तीन बातें बोल दी डेवलपमेंट के लिए। फिर आई एल एम सिंघवी कमेटी 1986 में। इन्होंने बोला, आज जो आप पढ़ते हो 73 constitutional amendment act, 74 constitutional amendment act, तो ध्यान रखना अगर पूछा जाए कि पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा किसकी रिकमेंडेशन पे मिला है, तो एल एम सिंघवी आपको लगाना है उत्तर, ठीक है, बी आर मेहता साहब नहीं लगाना है। छियासी में इन्होंने प्रपोज किया संवैधानिक दर्जे के लिए और 1992 में संवैधानिक दर्जा मिल गया। ये कब हुए थे? 1992 में मिले थे ना, 1992 में हुए थे संविधान संशोधन। क्लियर है? तो ये इतनी बातें थी यहाँ पे। तो ये चार कमेटी के नाम याद रखना है, इनके ईयर याद रखना है और सबकी दो दो बातें याद रखनी है। 52 में पूछा है एंटी डिफेक्शन लॉ, दल बदल निरोधक अधिनियम कब अधिनियमित हुआ था? आपको दो चीज़ें यहाँ पे फटाफट याद आ रही होंगी। बावनवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट कब हुआ था? 1985 में हुआ था। बस ये दो ही चीज़ें यहाँ पे जाननी है। लेकिन यहाँ पे ऑप्शंस देखिए कितने खतरनाक दिए हैं, ईयर सब में सेम है, क्योंकि सब लोग जानते हैं उन्नीस सौ पचासी में एंटी डिफेक्शन लॉ एक्ट लागू हुआ था, बावन में कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट से हुआ था। और इसी संविधान संशोधन से एक सूची जोड़ी गई थी, दसवीं अनुसूची, ये डील करती है, इसी से डील करती है एंटी डिफेक्शन से। इसकी करेक्ट डेट है पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ पचासी, ठीक है। देखिए इसके बारे में हम लोग काफ़ी चीज़ें जानते थे लेकिन तारीख नहीं पता था, तो ये क्वेश्चन नहीं कर पाते।
तो इस तरह के क्वेश्चन से बचना ही चाहिए। अगर बिल्कुल भी ब्लैंक है तो जाने दीजिए, भले ही हमें आता हो उसके बारे में, क्योंकि इस क्वेश्चन में सही होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? वन बाई फोर्थ है, और वन बाई फोर्थ प्रोबेबिलिटी बहुत बेकार प्रोबेबिलिटी है। फिफ्टी फिफ्टी अगर प्रोबेबिलिटी है तब तो खेलिए, है ना। अगर तैंतीस परसेंट है तब खतरनाक है, और पच्चीस परसेंट है अगर तब तो बहुत ही खतरनाक है। तो इससे तो बचना है, इन दोनों से बचना है। नेगेटिव मार्किंग है वन बाई थर्ड। और हम ऐसी बेवकूफ़ी तो बिल्कुल नहीं करना चाहेंगे कि हमारा एक क्वेश्चन की वजह से हम एक साल पीछे हो जाएं। चलिए फिफ्टी थ्री देखिए, फिफ्टी थ्री कथन कारण का क्वेश्चन है। आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के बारे में पूछा है। तीन सौ अड़सठ में क्या है? संसद की शक्ति है संविधान में संशोधन करने की। संसद आर्टिकल तीन सौ अड़सठ से किसी भी पार्ट में, किसी भी आर्टिकल में, किसी भी क्लॉज में अमेंडमेंट कर सकती है, संशोधन कर सकती है, लेकिन संविधान का वो वाला पार्ट, वो वाला आर्टिकल, वो वाला क्लॉज बेसिक स्ट्रक्चर से संबंधित नहीं होना चाहिए, मूल ढांचा का पार्ट नहीं होना चाहिए, तब उसमें संसद अमेंडमेंट नहीं कर सकती है। क्यों नहीं कर सकती है? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट ऊपर बैठा हुआ है। अगर संसद ने ऐसा काम किया तो ये फिर कानून सुप्रीम कोर्ट के द्वारा या फिर जुडिशरी के द्वारा क्या हो जाएगा? नल एंड वॉइड हो जाएगा। ठीक है, अभी बेसिक स्ट्रक्चर क्या है ये हम लोगों ने कई बार डिस्कस कर लिया है, बहुत सारी चीज़ें आती हैं बेसिक स्ट्रक्चर में। तो यहाँ पे कथन तो सही लिखा है, कारण में लिखा है संसद भारत की जनता द्वारा निर्वाचित उच्चतम विधायी संस्था है। हाईएस्ट हाँ, जो लेजिस्लेटिव बॉडी है भारत में वो कौन सी है? पार्लियामेंट ही है। तो सही है, लेजिस्लेटिव बॉडी है तभी तो वो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट कर रही है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही है, कारण भी सही है, कथन भी सही है, एक्सप्लेन भी कर रहा है। चलिए फिफ्टी फोर देखिए, यहाँ पे पूछा है राज्य विधानमंडल के निर्वाचन हेतु सिद्धांतों में कौन-कौन सम्मिलित है। राज्य विधानमंडल यानी स्टेट लेजिस्लेचर, इसमें दोनों सदन आ जाएंगे, विधान सभा भी आ जाएगी और विधान परिषद भी आ जाएगी, लेजिस्लेटिव असेंबली और विधान परिषद यानी लेजिस्लेटिव काउंसिल। हिंदी में एमएलए को विधायक बोलते हैं और एमएलसी को भी विधायक बोलते हैं। पहला स्टेटमेंट है यह वयस्क मताधिकार के आधार पर होंगे, बिल्कुल करेक्ट है। प्रत्येक क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्र के लिए एक निर्वाचक सूची होगी, ठीक है, बेसिक सी चीज़ें हैं। धर्म, प्रजाति, लिंग आदि के लिए निर्वाचक सूची बनाने में कोई स्थान नहीं होगा, यानी ये जो इलेक्टोरल लिस्ट बन रही है ये इनके आधार पर नहीं बनेगी, तो सही लिखा है। चौथा है राजनीतिक दलों को अपने स्वयं के मानक स्थापित करने की स्वतंत्रता होगी, सही है, सभी सही है। चलिए क्वेश्चन बताइए, विधान परिषद का गठन, विधान परिषद का गठन किस आर्टिकल से होता है? एक ही आर्टिकल से होता है, 169 से, है ना। 169 से यहाँ पे विधान परिषद बना भी सकते हो और मिटा भी सकते हो, ये पूछा जाता है आर्टिकल। तो ये तो मैंने बता ही दिया आपको, लेकिन ये असली होमवर्क है आपका। ये बताइए विधान परिषद कितने स्टेट्स में है अभी भारत में? अपर हाउस जो है स्टेट लेवल का, ये कितने स्टेट्स में है, ठीक है, ये बताइएगा।
फिफ्टी फाइव देखिए, फिफ्टी फाइव में पूछा है भारतीय संविधान के अनुच्छेद थ्री सेवेंटी वन जे, कुछ याद आ रहा है? कितनी बार पढ़े हैं इसको, कितनी बार हम देखा है कॉन्स्टिट्यूशन में आप लोगों को, कि अंतर्गत देश के किस क्षेत्र को विशेष स्थिति प्रदान की गई है। हम लोग 370 से पढ़ते हैं, है ना, 370 ए पढ़ते हैं, बी पढ़ते हैं, सी पढ़ते हैं। इसमें से 370 तो ख़त्म हो गया अब, जम्मू कश्मीर। 371 से आपको याद रखना है, जिसमें से सबसे पहला जो शुरुआत होती है 370 के बाद 371, इसमें तो कम से कम एक तो ये याद ही रखें स्टार्टिंग कहाँ से हो रही है इन स्पेशल प्रोविजंस की, महाराष्ट्र और गुजरात के लिए 371 में। और महाराष्ट्र और गुजरात के बाद 371 ए आता है और ये होता है नागालैंड के लिए। इसको देख लीजिए, फिर से देख लीजिए ताकि रिवाइज हो जाए आपका। देखिए यहाँ पे ये पार्ट नंबर कौन सा है, ये पार्ट 21 है। पार्ट 21 में 370 से देखिए, ये तो अब निरसित हो गया, डिलीट हो गया। तीन सौ इकहत्तर स्पेशल प्रोविजंस हैं, विशेष उपबंध हैं, किसके लिए, महाराष्ट्र और गुजरात के लिए, यही देखा भी हम लोगों ने। तीन सौ इकहत्तर ये आ जाइए, ये नागालैंड के लिए, ये भी देखा था। बी याद रखिए असम के लिए, सी याद रखिए मणिपुर के लिए। इसी तरह आपको ये सारे याद रखने हैं क्योंकि क्वेश्चन कहीं ना कहीं से पूछ ही लेता है। क्योंकि यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा है वो थ्री सेवेंटी वन जे पूछा है, ये पूछा है थ्री सेवेंटी वन जे, और ये स्पेशल प्रोविजन है स्टेट ऑफ कर्नाटक के लिए। तो ये सारे तो याद रखने पड़ेंगे ना, तभी हो पाएगा। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, काम आएगा। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नागालैंड क्या पढ़ा था, तीन सौ इकहत्तर, तीन सौ इकहत्तर ए, और महाराष्ट्र और गुजरात तीन सौ इकहत्तर, बस तीन सौ इकहत्तर। फिफ्टी सिक्स देखिए, निम्नलिखित में से किस एक की परिस्थिति अन्य तीन से भिन्न है? पिछड़ी जाति आयोग, नेशनल कमीशन फॉर ओबीसी, कौन कौन से आर्टिकल पढ़े थे? तीन सौ अड़तीस बी और तीन सौ चालीस, ये दो आर्टिकल होते हैं। फाइनेंस कमीशन 280 में है, ये 280 में है। निर्वाचन आयोग ये 324 में है ना। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये कॉन्स्टिट्यूशन में उल्लिखित है, ये भी कॉन्स्टिट्यूशन में उल्लिखित है, ये भी वर्णित है। तो ये सभी तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हो गई, संवैधानिक संस्थाएं हो गई। लेकिन ये राष्ट्रीय मानव अधिकार कमीशन है, ये किसी आर्टिकल में पढ़ते हो? किसी आर्टिकल में नहीं पढ़ते हो। इसका मतलब है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, संवैधानिक संस्था नहीं है, तो यही भिन्न हो जाएगी। आगे देखिए फिफ्टी सेवन में पूछा है यहाँ पे कथन कारण, राज्य वित्त आयोग, state state finance commission 243, article 243 में घुसना है अब आपको, क्योंकि जो सेंट्रल लेवल का फाइनेंस कमीशन है, वित्त आयोग है, वो तो आपने 280 में देख लिया, लेकिन अगर स्टेट लेवल की बात करें तो आपको 243 में जाना पड़ेगा। और 243 एक बृहद आर्टिकल है, बहुत सारे इसमें आर्टिकल्स हैं। कथन में लिखा है राज्य वित्त आयोग एक संवैधानिक निकाय है, ठीक है, अभी इसी की चर्चा ही कर रहे थे। 243 आई में है, अभी इसको मैं दिखाऊंगा आपको कॉन्स्टिट्यूशन में। तो जब जिक्र है संविधान में आर्टिकल के रूप में, तो ये संवैधानिक संस्था हो गई। कारण में है संघीय वित्त कमीशन, ये 280 की बात कर रहे हैं। 280 में जो कमीशन है वित्त कमीशन संघ का, पंचायतों को वित्तीय सहायता देने के लिए संस्तुति नहीं कर सकता, संस्तुति करता है, ठीक है। 280 में जो संघ का फाइनेंस कमीशन है वो रिकमेंड करता है।
पैसे वाली बात है ना, तो पैसे वाली बात है तो भाई सेंट्रल बिल्कुल रिकमेंड करेगा, क्योंकि सेंट्रल का बहुत बड़ा हिस्सा पैसा जाता है स्टेट्स को, है ना, स्टेट्स को जाता है। बहुत सारी स्कीम्स होती हैं जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम होती हैं, जिनमें दोनों का हिस्सा होता है, सेंट्रल का होता है, स्टेट का होता है। तो ये जो पैसा दे रहा है केंद्र सरकार राज्यों को, तो कुछ तो करेगी ना। तो यहाँ पे आर गलत कर दीजिए, सी सही कर दीजिए। देखिए यहाँ पे पार्ट नाइन में पंचायतें पढ़ते हैं और पार्ट नाइन ए में क्या है, नगर की सरकार है, और दोनों ही ये जो पार्ट है टू फोर्टी थ्री से डील करते हैं। और टू फोर्टी थ्री में देखिए कितने सारे आर्टिकल हैं, टू फोर्टी थ्री ए बी। अब यहाँ पे आप, आप लोगों ने देखा होगा बेर एक्ट में बहुत सारे हैं, अभी टू फोर्टी थ्री ही चल रहा है। पार्ट नाइन ए म्यूनिसिपैलिटीज़ का भी आर्टिकल टू फोर्टी थ्री में ही चल रहा है, यहाँ तक है। और पार्ट नाइन बी जो है सहकारी समितियाँ, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़, ये भी टू फोर्टी थ्री से ही डील करता है। तो टू फोर्टी थ्री आगे तक आप जेड टी तक जाएंगे, तो सारे तो याद नहीं रखे जा सकते हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है उनको मैं यहाँ पे मार्क कर दे रहा हूँ, तो उनको देख लीजिए एक बार। जैसे हम लोग यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो पढ़ते हैं रिजर्वेशन का, महिलाओं का रिजर्वेशन है ना तैंतीस परसेंट का पंचायत में, पी आर आईज़ में, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस में, ये जो रिजर्वेशन है किस आर्टिकल में है, ये पढ़ते हैं हम लोग two forty three D, reservation of seat, two forty three D याद रखना है आपको। और ये जो फाइनेंस कमीशन की बात कर रहे थे, constitution of finance commission to review financial position, ये आपको राज्य, राज्यों के लिए फाइनेंस कमीशन है टू फोर्टी थ्री आई, इसी के बारे में पूछा गया था। तो यहाँ से भी काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं। चलिए वापस चलते हैं, कर लेंगे अब तो ना। फिफ्टी एट देखिए, यहाँ पे आर्टिकल तीन सौ बावन के बारे में पूछा है। तीन आर्टिकल पढ़ते हैं हम लोग, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ। नेशनल इमरजेंसी तीन सौ बावन में है, तीन सौ छप्पन में क्या है, यहाँ पे प्रेसिडेंट रूल है, राष्ट्रपति शासन है, और तीन सौ साठ में फाइनेंशियल इमरजेंसी है, वित्तीय आपातकाल है, जो कभी लगा नहीं अभी तक। और तीन सौ बावन से जो नेशनल इमरजेंसी लगती है, राष्ट्रीय आपातकाल लगता है, ये भी कई बार लगी है। और तीन सौ छप्पन से तो कई बार राष्ट्रपति शासन, राज्यपाल शासन लगा हुआ है, ये आप लोग जानते हैं। यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन क्यों पूछा? क्वेश्चन इस चीज़ को जानने के लिए पूछा आपसे, आंतरिक उपद्रव के कारण यानी इंटरनल डिस्टर्बेंस, इसी को इंटरनल अनरेस्ट भी बोलते हैं। इंटरनल डिस्टर्बेंस के कारण, आंतरिक उपद्रव के कारण एक समय नेशनल इमरजेंसी लगा करती थी 352 से, जिसका फ़ायदा उठाया था इंदिरा गांधी साहिबा ने। और इंदिरा गांधी सरकार के जस्ट बाद जो सरकार आई, उसने सबसे पहला काम क्या किया, इसी को ख़त्म किया। ये बड़ा खतरनाक है ना, कभी भी आंतरिक अशांति का हवाला देके नेशनल इमरजेंसी लगाई जा सकती है। प्रोक्लेम ही तो कराना है प्रेसिडेंट से, अगर प्रेसिडेंट पीएम का आदमी है तो। और वही हुआ भी था, लेकिन 1978 में चवालीसवें संविधान संशोधन से इस क्लॉज को ख़त्म कर दिया गया। अब ड्यू टू इंटरनल अनरेस्ट के कारण नेशनल इमरजेंसी नहीं लगती है। तीन सौ बावन से तभी राष्ट्रीय आपातकाल लगेगा जब युद्ध हो जाए, या फिर विदेशी आक्रमण हो जाए, या फिर सशस्त्र विद्रोह हो जाए, आर्म्ड रेवेलियन हो जाए। वन टू थ्री करेक्ट है, ठीक है।
59 में यहाँ पे पूछा गया है आर्थिक संबंध, यहाँ पे केंद्र सरकार और राज्य सरकार के जो आर्थिक संबंध हैं वो किस आर्टिकल में है। देखिए आप एक पार्ट पढ़ते होंगे, पार्ट नंबर 12, इसमें वित्त से संबंधित जानकारी दी गई है, प्रॉपर्टी के बारे में जानकारी दी गई है, प्रॉपर्टी और फाइनेंस और कॉन्ट्रैक्ट को लेके जो इकोनॉमिक रिलेशंस हैं सेंट्रल और स्टेट के, ये पार्ट 12 में है। हम लोग पार्ट नंबर 5 पढ़ते हैं, यूनियन का जिक्र है, संघ का जिक्र है इसमें, आर्टिकल 52 से 151 तक है। फिर हम लोग पार्ट नंबर 6 पढ़ते हैं, ये स्टेट्स के लिए डेडिकेटेड है। आर्टिकल कहाँ से शुरू होगा, 152 से शुरू होगा, 237 तक। इसको बताने का पर्पज़ मेरा बस इतना है यहाँ पे कि आप यहाँ पे ऑप्शंस को रिजेक्ट कर सकते हैं। जैसे पहला आर्टिकल 161 से 171 है, तो ये तो नहीं होगा ना, क्योंकि 168 से 171 ये स्टेट्स के लिए डेडिकेटेड है, लेकिन यहाँ पे केंद्र सरकार और राज्यों के मध्य जो इकोनॉमिक रिलेशंस हैं इनके लिए तो पार्ट 12 बना हुआ है, तो पार्ट 12 237 के आगे ही होगा। यहाँ पे देखिए पार्ट नंबर 12 फाइनेंस, प्रॉपर्टी, कॉन्ट्रैक्ट्स और सूट, यहीं पे ये वित्त से संबंधित प्रोविज़न है, distribution of revenues between union and states, यही पूछा है ना। आर्टिकल दो सौ अड़सठ से, आर्टिकल दो सौ अड़सठ से कहाँ तक है, ये 281 तक है। यही आपसे क्वेश्चन पूछा गया। इस पार्ट में बताया गया है कि सेंटर के पास जो भी रेवेन्यू आता है, इस रेवेन्यू का कुछ हिस्सा स्टेट्स को भी जाता है। पढ़ते हो ना, टैक्स लेविट कौन करता है, लगाता कौन है, इकट्ठा कौन करता है कर को, फिर उसका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ पे होता है, टैक्स को लगा कौन रहा है, कलेक्ट कौन कर रहा है, ये सारे प्रोविज़न आपको इस पार्ट में मिलते हैं, पार्ट नंबर 12 में। करेक्ट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा, हो जाएगा। चलिए सिक्सटी देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के हाई कोर्ट, हाई कोर्ट का मुख्य क्षेत्राधिकार नहीं है, जीरोडिक्शन नहीं है। यहाँ पे दूसरा ऑप्शन देखिए, प्रारंभिक जीरोडिक्शन, प्राइमरी जीरोडिक्शन जो है ये हाई कोर्ट का अधिकार होता है। दूसरा है निरीक्षण का क्षेत्राधिकार, जो लोअर कोर्ट्स हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, सेशन कोर्ट है, ट्रायल कोर्ट है, इन सभी पर इंस्पेक्शन करने का राइट हाई कोर्ट को रहता है। हाई कोर्ट ही सुपरविजन करता है, सुपरवाइजरी बॉडी है लोअर कोर्ट्स पे। और अपीलीय क्षेत्राधिकार, अपील कर ही सकते हो। आपको अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का डिसीजन ठीक नहीं लगा, डिस्ट्रिक्ट जज का डिसीजन ठीक नहीं लगा, तो आप इसको अपील कर सकते हो, उसको चैलेंज कर सकते हो हाई कोर्ट में। अगर आपको हाई कोर्ट का भी डिसीजन ठीक नहीं लगा तो आप सुप्रीम कोर्ट में जाके चैलेंज कीजिए। लेकिन यहाँ पे जो निर्णय आ गया, फिर इसके बाद आप कहीं पे भी अपील नहीं कर सकते हैं, इसलिए सुप्रीम कोर्ट को हाईएस्ट अपीलेट बॉडी बोला जाता है। लेकिन ये जो पहले ऑप्शन में लिखा है एडवाइजरी जीरोडिक्शन, परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार, आपने आर्टिकल 143 पढ़ा है, है ना। 143 में क्या है, प्रेसिडेंट क्या करते हैं, परामर्श लेते हैं, सुप्रीम कोर्ट से परामर्श ले सकते हैं। तो ये जो राइट है, क्षेत्राधिकार है, ये सुप्रीम कोर्ट का है, ठीक। ये ऑप्शन यहाँ पे सही है, जो हाई कोर्ट के जीरोडिक्शन में नहीं आता। नेक्स्ट कीजिए, सुप्रीम कोर्ट का जिक्र किस आर्टिकल में, आर्टिकल 124 में। दो को एक की जगह पे बैठा दीजिए तो 214 बन जाता है। 214 में हाई कोर्ट की स्थापना है, ठीक है। स्टेट्स के जो हाई कोर्ट्स हैं ये 214 में हो जाता है। चलिए सिक्सटी वन में पूछा है, राज्यपाल को हाईकोर्ट के न्यायाधीश की नियुक्ति का अधिकार नहीं है। बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि हाईकोर्ट के जो जज हैं उनको अपॉइंट कौन करता है? प्रेसिडेंट साहब करते हैं, ठीक है, प्रेसिडेंट साहब करते हैं। तो पहला सही लिखा हुआ है, अधिकार नहीं है राज्यपाल को। दूसरा है, यह विधानमंडल का हिस्सा नहीं है। यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है ये गवर्नर के बारे में पूछा गया है, ठीक है, राज्यपाल के बारे में पूछा गया है। अब दूसरा पॉइंट पढ़िए, यह यह मतलब राज्यपाल, राज्यपाल विधानमंडल का हिस्सा नहीं है, तो ये तो गलत लिखा है। जैसे हम लोग संसद पढ़ते हैं, पार्लियामेंट पढ़ते हैं, तो पार्लियामेंट के जो मुख्य अंग हैं वो क्या क्या हैं? एक तो लोअर हाउस है, फिर अपर हाउस हो जाता है जिसे राज्यसभा बोलते हैं, इसे लोकसभा बोलते हैं, और तीसरा जो इम्पोर्टेंट ऑर्गन होता है वो खुद प्रेसिडेंट होते हैं, ठीक है, क्योंकि लोकसभा और राज्यसभा कानून बनाएंगे, है ना, ये ड्राफ्ट तैयार करेंगे, बहस होगी यहाँ पे, फाइनल मोहर कौन लगाएगा? प्रेसिडेंट लगाएंगे, तब जाके वो लॉ बनेगा, एक्ट बनेगा। उसी तरह स्टेट लेवल पे भी होता है, स्टेट लेवल पे विधानसभा चाहिए, ठीक है, विधान परिषद चाहिए, विधान परिषद नहीं भी है तब भी चलेगा, लेकिन साथ में मोहर लगाने के लिए गवर्नर भी तो चाहिए, तो गवर्नर विधानमंडल का अनिवार्य अंग है, ठीक है, तो ये गलत लिखा हुआ है। तीसरा लिखा है विधान परिषद में कुछ सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार है। बिल्कुल है, जैसे प्रेसिडेंट करते हैं वैसे राज्यपाल भी करते हैं, उनके पास कोई न्यायिक शक्ति नहीं है, तो ये भी गलत लिखा हुआ है। बहुत सारी यहाँ पे जुडिशियल पावर होती हैं राज्यपाल के पास, तो सही कौन कौन सा है? पहला और तीसरा, ठीक है, पहला और तीसरा। सिक्सटी टू में पूछा है किस कानून के अंतर्गत यह विहित है कि भारत के सुप्रीम कोर्ट की संपूर्ण कार्यवाही अंग्रेजी भाषा में होगी। जस्ट फैक्ट है, याद कर लेना है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 348 द्वारा, डी ऑप्शन सही है। सिक्सटी थ्री है समान फोकस वाले कांच के दो लेंस जिनमें एक उत्तल है दूसरा अवतल है, एक दूसरे को सटाकर रखे गए, इस युग्म का व्यवहार कैसे होगा? उत्तल यानी कॉन्वेक्स और अवतल यानी कॉनकेव। उत्तल के बारे में क्या जानते हैं हम लोग? उत्तल लेंस की जो फोकल डिस्टेंस होती है वो पॉजिटिव होती है, जबकि अवतल लेंस, अवतल लेंस की जो फोकल डिस्टेंस होती है वो नेगेटिव होती है। आप इन दोनों को सटा के रख रहे हो तो ये तो बैलेंस हो जाएगा, एक दूसरे के इफेक्ट को काट देगा, तो ये किसकी तरह व्यवहार करेगा? एक फ्लैट सीट बन जाएगी, बस एक फ्लैट सीट बन जाएगी कांच की। सी ऑप्शन सही है। सिक्सटी फोर देखिए, पहला है हृदय अपश्रव्य आवृत्ति पर कंपन करता है। हार्ट वाइब्रेट जो करता है वो इंफ्रासोनिक फ्रीक्वेंसी पे करता है, ठीक है, हम लोगों ने हार्ट के बारे में भी काफ़ी चीज़ें पढ़ रखी हैं। दूसरा है ध्वनि की गति गैस में द्रव ठोस की तुलना में अधिक होती है, ये तो महा गलत है। सॉलिड में जो ध्वनि की गति होती है वो सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है, और वैक्यूम में सबसे कम होती है क्योंकि मीडियम चाहिए होता है। मैक नंबर जो होता है ये रिप्रेजेंट करता है स्पीड ऑफ साउंड को, ठीक है, स्पीड ऑफ साउंड को, यही लिखा हुआ है, ये भी करेक्ट है। चौथा है पराश्रव्य ध्वनि यानी अल्ट्रासोनिक जो साउंड है इसकी आवृत्ति बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक होती है, करेक्ट है। बेसिक बेसिक से पॉइंट्स हैं यहाँ पे, दूसरा गलत है, बाकी तीनों सही हो जाएगा। दूसरा हटा दीजिए, ये हट जाएगा, ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, सी बचा।
हार्ट के बारे में रिवाइज करना है, चलिए देखिए जल्दी से। चार चैम्बर पढ़ते हैं हम लोग, चार chamber, one two three four. Heart का ए वाला हिस्सा लेफ्ट है और दूसरा वाला हिस्सा राइट है, इसलिए पहले चैम्बर को, इसलिए पहले चैम्बर को लेफ्ट अट्रियम बोला जाता है और दूसरे चैम्बर को लेफ्ट वेंट्रिकल बोला जाता है। उसी तरीके से तीसरा जो चैम्बर है इसे राइट वेंट्रिकल बोलते हैं, नीचे वाला जो हिस्सा होता है वो वेंट्रिकल होता है और चौथा वाला जो चैम्बर है इसका नाम है राइट अट्रियम, ऊपर वाले हिस्से को अट्रियम बोलते हैं। और हार्ट के ऊपर यहाँ पर फेफड़े हैं, लंग्स हैं। यहाँ से जो ब्लड आता है वो एंटर करता है चैम्बर नंबर वन में और ये ब्लड शुद्ध रहता है, ठीक है, ऑक्सीजनेटेड रहता है। फिर वन के बाद ब्लड आता है चैम्बर नंबर टू में, जिसे लेफ्ट वेंट्रिकल बोला जाता है। और ये जो ब्लड है ये शुद्ध है, यहीं से पूरी बॉडी में सप्लाई होगा ब्लड, ठीक है, यानी लेफ्ट वेंट्रिकल से पूरा ब्लड सप्लाई होता है पूरी बॉडी में। इसलिए लेफ्ट वेंट्रिकल को मेन पंपिंग चैम्बर बोलते हैं, मेन पंपिंग चैम्बर बोलते हैं। उसके बाद जब बॉडी द्वारा ऑक्सीजन यूज कर ली जाएगी तो फिर ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी अशुद्ध ब्लड एंटर करेगा तीसरे नंबर चैम्बर में, तीसरे के बाद चौथे नंबर चैम्बर में जाएगा और चौथे के बाद फिर शुद्ध होने कहाँ जाएगा, फिर से फेफड़ों में चला जाएगा। ये ऐसे साइकिल चलती रहती है। लेफ्ट वाला जो हिस्सा है इसकी बॉल, इसकी दीवार मोटी होती है, इसलिए यहाँ पे जो ब्लड प्रेशर जनरेट होता है वो ज़्यादा जनरेट होता है। और राइट वाला जो हिस्सा है हार्ट का, इसकी वॉल, इसकी दीवार पतली होती है, इस वजह से ब्लड प्रेशर कम जनरेट होता है। जो पढ़ते हो 120 और 80, 120 वाले को सिस्टोलिक बोलते हैं, 80 वाले को डायस्टोलिक बोलते हैं। लेफ्ट साइड में ब्लड प्रेशर ज़्यादा जनरेट होने का कारण क्या है, एक तो दीवारें जो है मोटी हैं और दूसरा ज़रूरत है, नीड है, क्योंकि पूरी बॉडी में सप्लाई होना है शुद्ध ब्लड को, और ये तभी पॉसिबल हो पाएगा जब ब्लड प्रेशर ज़्यादा रहे। और राइट साइड से जो ब्लड पहुंचना होता है वो सिर्फ फेफड़ों तक ही पहुंचना होता है, इसलिए 80 में ही काम चल जाता है। क्लियर है? चलिए 65 कीजिए। यहाँ पे मैच कराना है, आसान सा क्वेश्चन है। अमीटर से करंट को मेजर करते हैं। हाइग्रोमीटर, हाइग्रो रूट वर्ड होता है ह्यूमिडिटी का, तो ये सापेक्ष आर्द्रता हो जाएगा। स्प्रिंग तुला, स्प्रिंग बैलेंस, वेट हो जाएगा, और बैरोमीटर ये प्रेशर हो जाएगा। बार यूनिट होती है प्रेशर की, और क्या यूनिट होती है, पास्कल भी होती है, है ना, प्रेशर की यूनिट पास्कल भी होती है। और बताइए, न्यूटन पर एम एम स्क्वायर हो जाएगी, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर हो जाएगी, न्यूटन पर सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगी, कुछ भी कर लीजिए। किसी क्षेत्र में कितना वजन है यही प्रेशर होता है। चलिए 66 देखिए, जल का बाष्प में परिवर्तन क्या कहलाता है? Conversion of water into vapour. पानी से कन्वर्जन हो रहा है वेपर में, तो क्या वेपर से फिर से पानी बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है, यानी ये रिवर्सिबल प्रोसेस है। और जो रिवर्सिबल प्रोसेस होता है उसे भौतिक परिवर्तन बोलते हैं, फिजिकल चेंज बोलते हैं। केमिकल चेंज में पुरानी स्थिति वापस नहीं आती है। जैसे दूध से दही बन जा रहा है तो दही से फिर से दूध नहीं बनेगा, या फिर दही से मट्ठा बन जा रहा है तो मट्ठे से आप फिर से दही नहीं बना सकते हो। ये केमिकल चेंज है, ठीक है।
चलिए सिक्सटी सेवन में डॉक्टर, कलाकार और मूर्तिकार, यहाँ पे मैं इरेज कर लूँ पहले क्या लिखा है। डॉक्टर, कलाकार और मूर्तिकार कैल्शियम सल्फेट का उपयोग करते हैं, जिसका लोकप्रिय नाम है। हाथ पांव टूट जाते हैं तो हड्डी जोड़ने के लिए प्लास्टर करना होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस कलाकार भी यूज करते हैं, मूर्तिकार भी यूज करते हैं, डी सही है। सिक्सटी एट में मैच कराइए। बॉक्साइट का अगर आपको फॉर्मूला पता है A L two O three into H two O, ये कितने एच टू हैं ये मुझे याद नहीं आ रहा, बट यहाँ से इतना पता चल जा रहा है कि एल्यूमिनियम होता है बॉक्साइट में, तो ये तो पहला करेक्ट है। जिंक का जो ओर होता है एस्क होता है, कैलामाइन होता है, इंपॉर्टेंट है। आयरन का जो ओर है अयस्क है, हेमेटाइट, ये भी करेक्ट है। जबकि कॉपर का जो ओर होता है वो क्यूप्राइट होता है, ना कि सिनेबार। बी ऑप्शन गलत है। सिनेबार ओर होता है मरकरी का, ठीक है, एच जी का, याद रखना। चलिए सिक्सटी नाइन देखिए, यहाँ पे पूछा वर्मी कल्चर में प्रयुक्त जो बर्म होता है वो क्या होता है? केंचुआ होता है, अर्थ बॉम्ब बोलते हैं इसे। केंचुओं की सहायता से जो खाद बनाया जाता है उसे वर्मी कल्चर बोलते हैं। और आजकल तो इसकी बड़ी डिमांड है, है ना, बहुत डिमांड है ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए। चलिए सेवेंटी देखिए, सेवेंटी में कथन कारण का क्वेश्चन। जब तक पढ़िए क्वेश्चन, जब तक हम ये कर लें काम, शिफ्टिंग कर लें। यहाँ पे जंग के बारे में पूछा है, जो जंग लग जाती है लोहे में, एटमॉस्फेयर के जब कांटेक्ट में आता है आयरन तो जंग लग जाती है। जंग लगने को ये भूरे पाउडर की परत बोल रहे हैं, ठीक है, पहला करेक्ट है। कारण में लिखा है ये जो जंग है ये भूरा पाउडरी पदार्थ टेनिन के जमा होने से बनता है। टेनिन नहीं होता है, ये तो आसान है, क्या होता है, आयरन ऑक्साइड होता है ना, आयरन ऑक्साइड, तो सी ऑप्शन सही है। कर लेंगे तो कीजिए, इतना कीजिए सत्रह क्वेश्चन। मिलते हैं फिर अगले पार्ट में। बहुत बहुत शुक्रिया।